करंगुट बीच पर बिदेशी ट्यूरिस्टें क्यों नहीं आते क्योंकि कुछ लोग पिंकी डंकी जैसे घूर घूर के देखते रहते हैं तो भी चलते हैं आगे की तरफ और मैं दिखाता हूँ कि कैसे कैसे लोग घूर के देखते हैं तो पहला ये देखो ये सब लोग ऐसा इसलिए देख रहे हैं क्योंकि मेरे साथ है एक रसियन ट्यूरिस्ट और रसियन गर्ल है इसलिए ये पिंकी और डंकी जैसे देख रहे हैं तो कलंगुट पीच पर यही कारण है कि बिदेशी ट्यूरिस्ट नहीं आते हैं अभी आगे चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ जब आप नौर्थ कोवा के कलंगुट बीच आओगे तो गोवा की काजू बहुत फेमस और यहां पर बहुत सारी ऐसी काजू सौप मिल जाएंगी और बहुत सारे लोग खरीते हैं तो यह है गोवा के कलंगुर बीच की फ्ली मार्केट और काजू बहुत ही फेमस है लेकिन काजू स्कैम इन गोवा होता है काजू स्कैम इन कलंगुर बीच वो कैसे होता है मैं आपको वो ही बताता हूँ जब भी आप काजू लेना तो काजू बिलकुल प्लेन पैकिट वाई लेना या खुली हुई लेना जो कलरफुल पॉलिसी में पैक हो उस काजू को बिलकुल ही मत लेना लगता है यह भाई साहब भी काजू इस कैम में फस गये थे और आगे देखाता हूं मैं आपको अब कलंगुर वीच की फ्री मार्केट में ऐसे भाई साहब लोग दिख जाएंगे जो आपको हर वार टैटू स्कैम टैटू टैटू करा लो टैटू करा लो लेकिन इनकी बातों को नहीं सुनना है आप मैं आपको बताना चाहता हूं के रहुद लिच फिर यह कहरें बेस्ट वीच इनकारिया और जबंच जस्ट वीडियोग्र मिलने वाल अभी मैं लगबग पार्किंग एरिया में पहुचने बाला हूँ कलंगुट बीच का पार्किंग एरिया यहीं पर आ गए है और यहां से सुरू हो जाता है फ्ली मार्केट तो जो कलंगुट बीच के फ्ली मार्केट में टैटू स्कैम होता है काजू स्कैम इन गोवा टैटू स्कैम इन गोवा इसकैम इन कलंगुट बीच इसकैम इन गोवा आपको जो भी वैडियो में मैंने बताया वो सारी स्कैम यहाँ पर होते हैं तो अगर आप भी देखना चाहते हैं गुवा के लेटिस्ट वीडियो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना